गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, यह हमारे वन वर्ड सब्स्टिट्यूट का उन्नीसवां पार्ट है। इससे पहले हम लोगों ने 18 पार्ट को कवर कर लिया है, जिसे आप प्ले लिस्ट से देख सकते हैं। और अब बिना समय बर्बाद किए चलिए शुरू करते हैं हमारी आज की क्लास। हमारा हमारा पहला वर्ड है हॉर्टिकल्चर। हॉर्टिकल्चर क्या है? तो the study of growing flowers, vegetables and fruits. मतलब एक ऐसी पढ़ाई जिसमें हम लोग फूल, फल और सब्जियों के बारे में पढ़ते हैं कि उसे उपजाया कैसे जाता है। तो हॉर्टिकल्चर हमारा हो गया बागवानी, मतलब एक ऐसी पढ़ाई जिसमें फल, फूल और सब्जियों को किस तरह से उपजाया जाए उसके बारे में पढ़ते हैं। नेक्स्ट हमारा वर्ड आ गया हाइड्रोफोबिया। हाइड्रोफोबिया दो शब्दों से मिलकर बना हुआ है, हाइड्रो और फोबिया। हाइड्रो का मतलब होता है पानी और फोबिया का मतलब होता है डर। तो एक ऐसा बीमारी जिसमें किसी व्यक्ति को पानी से डर लगता है, एक्सट्रीम फियर ऑफ वाटर, पानी का अत्यधिक डर। हाइड्रोफोबिया हमारा क्या हो गया? पानी से भय। मतलब अगर किसी व्यक्ति को पानी से डर लगता है तो उसे हम क्या बोलते हैं? उसे हाइड्रोफोबिया है। नेक्स्ट हमारा वर्ड आता है इंसेंटिव। इंसेंटिव क्या हो गया? Something that encourages you to do something, मतलब कुछ एक ऐसी चीज जो आपको किसी काम को करने के लिए प्रोत्साहित करती है। इंसेंटिव का हिंदी मतलब हो गया प्रोत्साहन। नेक्स्ट हमारा वर्ड आता है इन्फेंटिसाइड। इन्फेंटिसाइड दो शब्दों से मिलकर बना हुआ है, इन्फेंटी और साइड। इन्फेंटी मतलब होता है शिशु और साइड मतलब होता है हत्या। तो मतलब क्या हो गया? अगर किसी बच्चे का गर्भ में ही हत्या किया जाता है तो उसे हम क्या बोलते हैं? इन्फेंटिसाइड। क्या हो गया infanticide? The crime of killing a baby. एक बच्चे की हत्या करने का जो आरोप होता है उसे ही इन्फेंटिसाइड बोलते हैं। इन्फेंटिसाइड की हिंदी क्या हो गया हमारा? शिशु हत्या। नेक्स्ट हमारा वर्ड हमारा वर्ड आता है इटिनरेंट। इटिनरेंट क्या होता है? तो travelling from place to place specially to find work, मतलब एक जगह से दूसरी जगह घूमते रहना, किसकी तलाश में? काम की तलाश में। इटिनरेंट का हिंदी मतलब क्या हो गया? भ्रमणकारी, मतलब एक ऐसा व्यक्ति जो एक जगह से दूसरी जगह काम की तलाश में घूमता है उसे इटिनरेंट कहते हैं।
नेक्स्ट हमारा वर्ड आता है जक्स्टापोज। जक्स्टापोज क्या होता है? प्लेस साइड बाय साइड, मतलब किसी एक चीज को दूसरे चीज के सामने रखना जक्स्टापोज कहलाता है। जक्स्टापोज क्या होता है? मिलाना, मतलब एक चीज को दूसरे चीज के साथ मिलाया जाता है तो उसे हम बोलते हैं जक्स्टापोज। नेक्स्ट हमारा वर्ड आता है मेडन। मेडन क्या है? Being the first of its kind, speech, journey by a plane और शिप, मतलब किसी भी चीज़ का प्रथम प्रकार, मतलब अगर आप किसी भी तरह काम कर रहे हैं और वो सबसे पहले आप ही के द्वारा किया जा रहा है तो उसे बोलेंगे मेडन। मेडन के हिंदी होता है प्रथम। नेक्स्ट हमारा वर्ड आता है मैसोचिस्ट। मैसोचिस्ट क्या है? Someone who obtains pleasure from receiving punishment, मतलब कोई एक ऐसा व्यक्ति जिसे अगर सजा दी जाती है तो उसे मजा आता है, उसे ही हम मैसोचिस्ट बोलते हैं। तो मैसोचिस्ट का हिंदी क्या गया? पर पीड़न कामुक, मतलब मार खाने पे उसे मजा आता है। नेक्स्ट हमारा वर्ड आता है मेगालोमेनिया। मेगालोमेनिया क्या है? A mental illness condition in which somebody has an exaggerated belief in their own importance और पावर, मतलब एक मानसिक बीमारी जिसे में किसी व्यक्ति को लगता है कि वह व्यक्ति बहुत ही ज़्यादा शक्तिशाली है। मेगालोमेनिया का हिंदी होता है अहंकारोन्माद। अहंकारोन्माद। तो मेगालोमेनिया क्या हो गया? अहंकारोन्माद, जिसमें एक व्यक्ति को अपने आप का पावर के बारे में लगता है कि सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा शक्तिशाली वही है। नेक्स्ट हमारा वर्ड आता है मिसोगैमिस्ट। मिसोगैमिस्ट क्या होता है? A person who hates marriage, मतलब एक ऐसा व्यक्ति जिसे विवाह पसंद ना हो। मिसोगैमिस्ट का हिंदी होता है विवाह से घृणा करने वाला, मतलब एक ऐसा व्यक्ति जिसे विवाह शादी पसंद ना हो तो उसे हम क्या बोलते हैं कि वह मिसोगैमिस्ट है। तो हमारी आज के क्लास के लिए इतना ही, मिलते हैं हमारी नेक्स्ट क्लास में।